Welcome to my channel. तो दोस्तों आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं ADANI POWER के स्टॉक्स के बारे में। इसके पहले मैंने बहुत बार वीडियो बनाया है ADANI POWER पे। बहुत बार लोगों के मन में कंफ्यूजन रहा है कि ये काउंटर होल्ड करना चाहिए कि नहीं, क्योंकि बीच में जब अदानी का एक न्यूज़ निकल के आया था कि बहुत सारा स्कैम या फिर आप कह लीजिए बहुत सारे फॉर्जिंग हुए थे डेटा में, तो अदानी का जो टोटल ग्रुप था, एंटरप्राइज ले लीजिए, अदानी जो पावर है उसको ले लीजिए, फिर आप अदानी के जो भी चार से पाँच स्टॉक जो अदानी ट्रांसमिशन हो गए, अदानी टोटल गैस हो गया, जितना लिस्टिंग था सबके सब में बहुत ज़्यादा गिरावट आया था। लेकिन वहाँ पे इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, मैंने आपको कहा था कि ये एक ऐसा ग्रुप है जिस पे हर डिप में आपको बाई करने का कोई मौका नहीं छोड़ना चाहिए एंड आप हर एक काउंटर वहाँ से बाउंस बैक हो चुका है एंड थर्टी फोर्टी परसेंट का रिटर्न भी आ चुका है। आपने अगर वो पुराना वीडियो नहीं देखा है तो आप जाके मेरे चैनल पे जाइए एंड अदानी लिख के आप सर्च करिए, आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे जिसमें से कोई भी आप वीडियो देखोगे तो आप हर वीडियो में मैंने यही बात बताया है। आज इस वीडियो में मैंने आपको टारगेट के लिए बताया है 180। उसके पीछे रीज़न ये है कि अगर आप लॉन्ग टर्म चार्ट पे देखो, जो मैंने स्क्रीन पे ओपन करके रखा हुआ है दोस्तों, ये इसका अदानी जो पावर है उसका लॉन्ग टर्म चार्ट है, मैक्सिमम चार्ट है जब से लिस्ट हुआ है। लास्ट 10 साल में अगर आप देखो तो 2010 के आसपास जो हाई था that was somewhere around 130, 134। उसके बाद जो नेक्स्ट हाई लगा था that was again somewhere around 2021 के बीचों बीच जून जुलाई के आसपास, जहाँ पे 140 तक का भाव आपको देखने को मिला था। अब वही जो प्राइस है 148 का हाई आपको देख रहे हैं जून में। तो ये जो दोस्तों अगर आप लॉन्ग टर्म चार्ट में देखोगे, अगर आप लंबी अवधि के लिए इन्वेस्ट करते हो तो यहाँ 12 साल का एक लंबा ब्रेकआउट हुआ है एंड उसके बाद कुछ न्यूज़ निकल के आया था जहाँ पे कंसोलेशन हुआ है। तो ये छोटे मोटे न्यूज़ है जिसको आपको इग्नोर करके चलना है, क्योंकि न्यूज़ जब नेगेटिव आती है साथ में पॉजिटिव न्यूज़ भी आती है। एंड ये जो पॉजिटिव न्यूज़ आज निकल के आया है जहाँ पे Adani Power Maharashtra asks MSEDCL to pay 10 crore rupees in 4 weeks. तो यहाँ पे एक कोर्ट में केस चल रहा था जिसको ADANI POWER ने जीत लिया है, जिसके चलते 10,000 करोड़ का पेमेंट उनको करना है जस्ट 4 हफ्ते के अंदर में। तो ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पे निकल के आया है। आप देख सकते हो लास्ट में जो कोर्ट है उनकी तरफ से, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से निकल के आया news, we request you to kindly release 10,000 crore being 50% of the outstanding claimed amount on और before February 28 and comply with the Supreme Court order. तो यहाँ पे जो बहुत बड़ा मैसिव जो अमाउंट पेंडिंग था, तो यहाँ आप देख सकते हो Adani Power Limited APML has shot off a letter to Maharashtra State Electricity Distribution for payment of 10,000। तो यहाँ पे ऐसा कोई प्राइवेट कंपनी नहीं है जहाँ से पेमेंट के लिए आपको क्लेम करना है, फिर से कोर्ट में जाना है, ऐसा कुछ नहीं है। ये गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट से आपको पता है कोई भी अगर सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर होता है तो इसको एग्जीक्यूशन ज़रूर मिलता है। तो यहाँ पे डेफिनेटली आपको देखने को मिल सकता है। आपको अगर लग रहा हो कि मैं नॉर्मल हवा में बात कर रहा हूँ, तो दोस्तों यहाँ पे मैंने अपना पोर्टफोलियो ओपन भी किया हुआ है। आप देख सकते हो ADANI POWER का मेरे पास होल्डिंग भी रखा हुआ है एंड ये ऐसा नहीं है कि मैं जस्ट लॉन्ग टर्म इसको होल्ड करता हूँ, लेकिन हर डिप में मैंने बाई किया है। 98, 102 लेवल से मैंने बाई किया था, 148 पे मैंने सेल किया, 121, 115, 105, 98 जब वो न्यूज़ निकल के आया था, हर डिप पे मैंने बाई किया। आप देख सकते हो दस दस बारह बारह दिन के गैप में मैंने बाई किया था एंड फाइनली एवरेज करके फिर मैंने 122 पे सेल किया। फाइनली जब वापस करेक्शन हुआ मैंने 101 के भाव पे फिर से बाई किया था। अभी मैं होल्ड कर रहा हूँ 100 के भाव पे, 125 अभी करंट मार्केट प्राइस आप देख सकते हो, 25% में ऑलरेडी रिटर्न मुझे मिल रहा है। लेकिन दोस्तों इन्वेस्टिंग का तरीका यही है कि आप हर बार डिप पे बाई करो एंड वापस सेल कर दो एंड धीरे धीरे जो आपका प्रॉफिट बने उसको आप री इन्वेस्ट करो। तो आप देख सकते हो इस साल ये इसी फाइनेंशियल ईयर में है 2021 मई से लेके अभी तक मैंने 14,000 के आसपास ADANI POWER में बुक कर लिया है एंड अभी मैं 100 शेयर्स होल्ड कर रहा हूँ 100 के भाव पे, that is ten thousand rupees investment. इसका क्या मतलब है, तेरह हज़ार रुपये मेरा प्रॉफिट, चौदह हज़ार मेरा प्रॉफिट है एंड दस हज़ार का मेरा होल्डिंग है। इसका मतलब ये जो शेयर्स मैं होल्ड कर रहा हूँ ये बेसिकली मेरे लिए फ्री शेयर्स है। तो अगर ये शेयर के वैल्यू कल जीरो भी हो जाए तो मुझे फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि these are all free shares I am holding. लेकिन कहीं ना कहीं 180 मैंने आपको इसीलिए बताया है क्योंकि ये लॉन्ग टर्म चार्ट पे अगर आप देखो बहुत बढ़िया आपको यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। आरएसआई भी न्यूट्रल जोन में ही है एंड यहाँ पे वॉल्यूम ब्रेकआउट यहाँ पे मिला है बिकॉज ऑफ दिस ऑर्डर. तो आने वाले समय में डेफिनेटली आपको एक बहुत बड़ा टारगेट आता हुआ दिख सकता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये कंटेंट आपको लॉजिकल लगा हो। अगर कंटेंट सही लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड मुझे सोशल मीडिया, ट्विटर, Telegram पे भी फॉलो करें ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो या फिर नोटिफिकेशन आप मिस ना करो। Thank you so much.